नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's Vlog पर। दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो में मैं अपने winter garden का एक update आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं, जिसके अंदर मेरे winter garden में मैंने कौन-कौन से पौधे लगा रखे हैं और अभी उनके अंदर किस तरीके से ग्रोथ चल रही है, क्या update है उन पौधों की, किस तरीके से मैं केयर कर रहा हूँ, सारा कुछ इस वीडियो के अंदर शेयर करूँगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक, कमेंट और शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ मेरे वो दोस्त जो मेरी इस वीडियो पे नए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। यहाँ पर ये चार पौधे जो आपको दिख रहे हैं, ये मेरे पेंजी के पुराने पौधे हैं। अभी मैंने हाल में जो है पेंजी का एक पौधा, दो पौधे और ऐड किए हैं पेंजी के। तो अब मेरे पास टोटल सिक्स प्लांट इनके हो गए हैं और ढेर सारी वैरायटीज़ रखने के चक्कर में मैंने हर पौधों की जो है लिमिटेड रेंज ही रखी, मतलब कुछ कुछ पौधे ही रखे हैं। तो पेंजी जो है अभी इसके अंदर देखिए येलो कलर का एक फ्लावर जो है अब खिलने वाला है, अभी खिला तो नहीं है। और इसके अंदर भी देखिए ये कली आ गई है। इन दोनों के अंदर अभी मुझे कलियां नज़र नहीं आई हैं। बाकी दो जो है वो मैरीगोल्ड के उधर वाले पॉट के अंदर हैं, अभी उनके अंदर मुझे कुछ जैसे कली वगैरह नज़र नहीं आ रही है। ये भी जो है अब कलियों पर धीरे धीरे करके आ रहे हैं। उसके बाद ये है मेरे garden के अंदर बरबीना के पौधे। बरबीना भी काफ़ी अच्छा जो है वो ग्रोथ कर रहा है। और ये दो तो मैंने मैच्योर प्लांट लिए थे, जिसके अंदर देखिए ये वाली अब जैसे फेड हो गई है, तो इस तरीके से डेड हेडिंग करके इसको मैं निकाल दूंगा। अभी काफ़ी सारी कलियां देख रहे हैं, आपको दिख रही होंगी, जितनी भी टिप हैं सभी के ऊपर जो है इसके अंदर कलियां बनी हुई हैं। ऐसे ही जो है ये वाली भी अभी तो इसके अंदर है इस बंच में फ्लावर, वरना इसको जो है भी मैं डेड हेडिंग करके निकाल दूंगा। अभी ये दोनों जो है फ्लावरिंग पर नहीं आए हैं, क्योंकि ये मैंने बेबी प्लांट लाकर ऐड किए थे अपने garden के अंदर। और प्लांट से रेगुलर टच में अगर हम रहें तो अगर कोई प्रॉब्लम चल भी रही होती है तो पता चल जाती है। साथ ही वीड्स वगैरह भी निकालते रहना चाहिए। और ये है कैलेंडुला। कैलेंडुला के अंदर भी देखिए कलियां बन गई हैं। इनको मैंने सीड से ग्रो किया था और एक एक के अंदर मैंने, एक एक पॉट के अंदर मैंने दो लगा दिए थे। इधर आपका ये कॉर्नफ्लावर है, कॉर्नफ्लावर के दो प्लांट मैंने रिपोर्ट किए हैं, अभी एक दो मुझे और भी करना है। कई दिनों से मिट्टी की गुड़ाई नहीं हो पाई है, तो सोच रहा हूँ जो है एक दिन टाइम निकाल कर मिट्टी की गुड़ाई कर देता हूँ, क्योंकि मिट्टी की गुड़ाई करने से हमारे विंटर के जो प्लांट होते हैं ना, उनकी ग्रोथ कुछ अलग ही लेवल पे होती है। ये छः प्लांट जो हैं मेरे पास, पांच प्लांट गजनिया के हैं और इस बार गजनिया मुझे थोड़ा अच्छा ज़्यादा लग रहा है। क्यों? क्योंकि ये देखिए, ये येलो का एक शेड है, ये पर्पल का है, ये ऑरेंज निकल के आया है, ये भी जो है ऑरेंज निकल के आया है। अभी इसके अंदर कोई फ्लावर नहीं आए हैं, तो बढ़िया जो है गजनिया भी कर रहे हैं। इसके बाद जो है आपका ये एस्टर के चार प्लांट हैं मेरे पास, इसकी भी मिट्टी की गुड़ाई करनी है और मुझे लगता है कि आज मुझे सुबह मैं पानी नहीं दे पाया इनको, तो पानी भी देना है और कुछ फंगिसाइड का स्प्रे भी मुझे एक बार लग रहा है करना पड़ेगा, क्योंकि है क्या कि अभी ये पौधे तो बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं, आपको नज़र आ रहा होगा, लेकिन अगर फंगिसाइड का स्प्रे हम लोग करते रहें तो फंगस लगने के चांसेस कुछ कम होते हैं। वहीं बात अगर करी जाए स्ट्रॉबेरी की, तो देखिए स्ट्रॉबेरी के अंदर फ्लावर्स आना शुरू हो गए हैं। ये दो फ्लावर्स इसके अंदर आ गए हैं, यहाँ भी देखिए फ्लावर्स आ रहे हैं। तो अभी हाल में ही रिपोर्ट किया है। देखिए साइड साइड से ये जगह जब बन जाती है ना तो ये बहुत ही अनयूजुअल सा लगता है। एक साथ कई सारे पौधे रिपोर्ट किए थे तो मुझे लगता है मिट्टी मेरी अच्छे से दब नहीं पाई थी। इधर मैंने अभी हाल में ही जो सेल्विया दो रिपोर्ट किए हैं ये हैं, और ये दो प्लांट जो हैं इधर साइड में पेंजी के हैं, और ये कॉर्नफ्लावर मैंने आप लोगों को दिखाई दिया। एक शेल्विया मेरे पास और है, ये शायद वाइट कलर अगर निकल जाता तो क्या कहने थे। फिलहाल जो है मैंने वो दोनों भी वाइट के चक्कर में ही लिया है, देखते हैं कौन सा कलर निकल के आता है। मैरीगोल्ड जाफरी के अंदर जो है लगभग एक महीने हो गए, बहुत ज़बरदस्त फ्लावरिंग चल रही है। सभी प्लांट्स में इसी तरीके से जो है खूबसूरत फ्लावर्स लगातार बने हुए हैं। और अब इम्पेशंस दिखाता हूँ। इम्पेशंस के अंदर भी देखिए कितनी बढ़िया फ्लावरिंग इस टाइम पर चल रही है। और यहाँ साइड में जो है मैंने अपने बिगोनियाज रखे हुए हैं। अभी इस वाले बिगोनिया के अंदर तो फ्लावर नहीं आए हैं, और इस बार हुआ क्या कि मेरा ये वाला भी जो है वो रेड ही निकल गया है, और मैंने इसको लिया तो ये भी रेड ही निकला हुआ है, और ये जो है वाइट है। कोई नहीं, देखते हैं, शायद ये कुछ पिंक सा सीड है। फ़िलहाल जो है इस ये जो है रेडी है दोनों। और ये हाल में ही जो अभी मैंने रिपोर्ट किए हैं आपके डॉग फ्लावर्स, बाकी मेरे डॉग फ्लावर्स पुराने प्लांट हैं। देखिए इनके अंदर कितनी बढ़िया से फ्लावरिंग जो है वो शुरू हो गई है। डॉग फ्लावर काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। ये मैंने एक एक पॉट के अंदर दो दो लगा रखे हैं, और इस बार भी मैंने यही किया है, मैंने दस आठ आठ इंच के प्लांटर के अंदर एक एक पॉट के अंदर दो लगा दिए। इसमें तो एक ही मैंने डाला है, जैसे मुझे जगह मिली वैसे ही मैं लगाता चला गया। ये है आपका जरबेरा, देखिए कितनी बढ़िया फ्लावरिंग कर रहा है। अच्छा, होता क्या है कि जब हम अपने प्लांट से रेगुलर टच में रहते हैं तो हमें उनकी नीड्स का भी पता चलता है। अगर हम कोई गलती कर रहे हैं तो उस गलती का भी हमको पता चलता है और सुधारने का मौका भी मिलता है। लेकिन अगर हम प्लांट्स से टच में नहीं रहेंगे तो हमें तो पता ही नहीं चलेगा कि हमारे प्लांट्स के साथ प्रॉब्लम क्या चल रही है। तो ये बड़ा ही प्यारा कलर है जरबेरा का। अभी मैंने जो टिश्यू कल्चर विधि से उगाए गए छोटे छोटे जरबेरा के प्लांट लगाए थे, देखिए इसके अंदर कलियां आनी शुरू हुई हैं। और ये वाला जो है अभी ठीक से ग्रोथ नहीं कर रहा है, मिट्टी की गुड़ाई करेंगे आई थिंक जो है अब इसको ग्रोथ करना चाहिए, लेकिन क्योंकि केयर तो बिल्कुल एक जैसी ही सबको दे रहा हूँ मैं, पता नहीं कौन सी कमी हो रही है। और ये चार फ्लावर इसके अंदर एक साथ खिले हैं, नीचे से पांचवा जो है वो निकल के आ रहा है। ये भी बहुत हेल्दी सा प्लांट है जरबेरा का।
डेंथस इधर ये तीन पॉट के अंदर खूब अच्छे से ब्लूम कर रहे हैं और देखने में एक ही कलर लग रहा है, लेकिन ये कुछ कुछ अलग अलग शेड हैं। जैसे देखिए इस वाले के अंदर कुछ रेडिश सा है और इसके अंदर जो है कुछ बिल्कुल प्लेन सा है। और ये तो मेरा पुराना वाले प्लांट का मैंने कटिंग बचा ली थी, वो है। इसके अंदर फ्लावर्स नहीं आए हैं क्योंकि मेरे डेंथस के ऊपर बहुत ज़्यादा कैटरपिलर्स का अटैक हुआ था। देखिए इसकी कितनी सारी पत्तियों को खा लिया है। इसके अंदर भी बहुत सारी पत्तियों को जो है नुकसान पहुंचाया था और इस वाले प्लांट को तो पूरा जैसे ख़त्म ही कर दिया था। तो अभी कल मैंने इमिडाक्लोप्रिड का भी स्प्रे किया है इनके ऊपर। और ये हैं आपके जो है दो प्लांट मेरे शिनेरेरिया के, मैंने दो ही इनको रखे हुए हैं। और शेल्विया मैंने आप लोगों को दूसरी वीडियो के दूसरे चैनल पर इसकी वीडियो शेयर करी थी। मिट्टी की गुड़ाई मैंने अभी इनकी हाल में ही की है। तो शेल्विया तो जो है अभी चार के चारों पॉट देखिए कितनी हैवी फ्लावरिंग इनके अंदर चल रही है। पिटूनिया की बात अगर करी जाए तो अभी इस वाले पॉट के अंदर फ्लावर्स नहीं आए हैं। बाकी इसमें देखिए रेड का कितना प्यारा कलर निकल के आया है। ये पर्पल और वाइट का स्टार पिटूनिया है, ये पिंक है, ये पर्पल है डार्क बिल्कुल, ये रेड का स्टार पिटूनिया है, ये आपका पिंक है। और अभी इस वाले के अंदर भी फ्लावर्स नहीं आए हैं। टोटल आठ पॉट है मेरे पास, लेकिन बहुत सारों के अंदर फ्लावर्स नहीं आए हैं। बात मेरे मैरीगोल्ड की करी जाए, ये मेरे जो हैं सारे के सारे जो हैं वो किंग मैरीगोल्ड जो बहुत बड़े साइज़ के फ्लावर्स देते हैं वो वाले हैं। तो खूब बढ़िया से इनके अंदर देखिए जो है ग्रोथ चल रही है, खूब घने भी हो गए हैं। अब मैं इनको फ्लावरिंग करने दूंगा। बहुत पिंचिंग कर दी, पिंचिंग कर करके जो है अब इनको काफ़ी ज़्यादा घना बना चुका हूँ। तो अब ये फ्लावरिंग करें तो अच्छी है। उसके बाद यहाँ पर ये मेरे जो हैं जेरेनियम के प्लांट हैं। जेरेनियम मेरे पास जो है वो चार पॉट के अंदर लगे हुए हैं। मैंने एक ये तो पहले कुछ लगा लिया था, उसके बाद जो है ये तीन पॉट मैंने बाद में, मतलब तीन प्लांट मैंने बाद में ऐड किए हैं। और I think ये वाइट कलर है ये दोनों, और ये दोनों का कलर जो है वो शायद सेम हो सकता है। उसके बाद एक ही प्लांट मेरे पास नेस्ट्रिशियम का है। मेरे सीड जो हैं ज़्यादा ग्रो नहीं हुए थे, यही एक ही ग्रो हुआ था। कॉस्मोस सेंसेशन है। उसके बाद इधर ये कॉस्मोस सेंसेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं अगर, तो इसको भी मैंने खूब पिंचिंग वगैरह करके काफ़ी घना बना लिया है। और यहाँ पर देखिए जो है कलियाँ भी आनी शुरू हो गई हैं, खूब अच्छे से बडिंग इनके अंदर चल रही है। और डहलिया की अगर बात करी जाए तो डहलिया के अंदर भी बर्ड्स आना जो है अब स्टार्ट हो गई हैं। हालांकि अभी कुछ डहलिया ऐसे हैं जो नीचे से खूब बुशी हो रहे हैं, उनके अंदर बर्ड्स नहीं आई हैं। बाकी जो थोड़ी लैगी सी ब्रांचेज जिनकी हो गई थी, तो पिंचिंग के बाद भी मैंने, हालांकि इनके अंदर बर्ड्स आई थी उसके बाद भी मैंने पिंच कर दिया था, लेकिन फिर भी जो है ये अब फिर से फ्लावरिंग पर, मतलब बर्ड्स बना रहे हैं, तो फ्लावरिंग पर अब आ ही जाएंगे।
और ऑर्नामेंटल कैबेज की बात करी जाए तो देखिए कितनी खूबसूरत ये देखने में लग रही हैं। मैंने तीनों को ऐसे सेंटर garden के में उठाकर जो है वो रख दिया है। बहुत बढ़िया जो है वो ये कर रही हैं। और अभी हाल में मैंने कार्नेशन को रिपोर्ट किया है। मैंने कार्नेशन जो है इस तरीके से छोटे छोटे पॉट के अंदर भी लगाया है और बड़े पॉट के अंदर भी मैंने डाला है। और काफ़ी सारे कार्नेशन आपको दिख रहे होंगे। यहाँ पर ये जो साइड में ग्लास रखी हुई हैं सारी, इसके सब के अंदर मैंने कार्नेशन ही लगा रखा है। और यहाँ पर देखा जाए अगर तो ये इस पॉट के अंदर मैंने चार चार प्लांट लगाए हैं कार्नेशन के, इसके अंदर भी मैंने कार्नेशन डाला है। ये छोटे छोटे प्लांटर्स जो हैं, उसके बाद ये पेपर फ्लावर्स की सीडलिंग्स हैं, इनके अंदर भी मैंने एक एक के अंदर चार चार प्लांट लगा रखे हैं। और इधर ये चार पॉट आपके जो हैं फ्लॉक्स के हैं, अब इनके अंदर ग्रोथ शुरू होगी क्योंकि अभी हाल में ही मैंने इन सबको जो है वो सारी सीडलिंग्स को अपने रिपोर्ट किया है। और ये इधर रोज़ जो है, देखिए फ्लावरिंग होने वाली है अब इसके अंदर, बड़ा ही प्यारा सा कलर है। और ये वाला मैंने अभी हाल में ही इनके ऊपर वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करी है, अगर आप लोगों ने ना देखा हो तो प्लीज़ जाकर आप लोग देख सकते हैं। मैंने कुछ को प्रून किया था तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ चल रही है। यहाँ पर मैंने एनुअल क्रिसेंथेमम जो है कुछ रिपोर्ट करके रखा हुआ है। और इधर ये मेरी हिबिस्कस की रिपोर्टिंग है, कुछ मैंने कटिंग से तैयार किया है और कुछ मैंने अभी हाल में ही जो नर्सरी से लाकर ऐड किए हैं वो रखे हुए हैं। और ये एक दो नया प्लांट जो मैं लेके आया था जिसको नर्सरी में नील गाय ने खा लिया था, देखिए कितनी बढ़िया ग्रोथ ये कर रहे हैं, पूरा बहुत अच्छा सा वोशी बन जा रहा है ये पौधा। और ये मैंने पहले लिए थे इन सारे पौधों को, तो थोड़ा इनकी हालत नाजुक दिख रही है, लेकिन मैंने ऊपर से जो है वो सबकी कर दी है पिंचिंग अप। जितने पौधे थे इस वाले की नहीं की थी, इसकी भी कर देता हूँ, क्योंकि नीचे से जो है जब ढेर सारी ब्रांचेज निकलती हैं, पौधा घना हो जाता है, तभी जो है अच्छा लगता है। तो ये है winter garden की update. फ़िलहाल जो है अभी मैं आप लोगों को अपना गुलदावदी दिखा देता हूँ। गुलदावदी के अंदर जो है वो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग इस टाइम पर चल रही है। सारे के सारे गुलदावदी जो हैं वो फ्लावर्स से ढके हुए हैं बिल्कुल। और मैं समय समय पर इनको तो शेयर करता रहता हूँ। ये साइड में मैंने यूफोरबिया मिली की सारी की सारी कटिंग्स जो हैं वो डाल रखी हैं। ये मेरे विंका हैं। विंका को देखेंगे, अभी तो इनको मैं शिफ्ट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इनके फ्लावर्स की साइज़ छोटी होनी शुरू हो गई है। अब इन पर ठंडियों का असर होने लगा है। ये यहाँ पर जो है मैंने कुछ आपके कैलेंडुला जो है वो रिपोर्ट करके रखे हुए हैं। इसके बाद ये शुरू हो जाता है आपका कैलेंचो का सेक्शन। कैलेंचो यहाँ पर देशी वैरायटी भी आपको देखने को मिल जाएगी। उसके बाद जो है हाइब्रिड में मेरे पास ऑरेंज है, रेड है, पिंक है, येलो है और काफ़ी सारी कटिंग्स इनकी मैंने देखी है यहाँ पर लगा कर रखी हुई है। ये सभी ग्रो बैग के अंदर ही हैं। दूर से देखने पर शायद हेल्दी ना नज़र आए, लेकिन ये बहुत ही हेल्दी कटिंग है सारी की सारी।
और इधर जो है वो पौधे हैं जो अपनी डोरमेंसी में है इस टाइम पर, जैसे कि ये रेन लिली वगैरह, रेन लिली वगैरह को मैंने ऐसे रख दिया है, पानी देता रहता हूँ। और ये मेरा शौक मतलब ऐसे पौधों का सेक्शन है जहाँ जो मैक्सिमम जो है शौक में चल रहे हैं। तो ये मेरे ग्राउंड पर जो रोज़ के प्लांट लगे हुए थे उनको मैंने यहाँ पर ले आके रखा हुआ है। तो ये तो अब शायद शौक से बाहर आ गया क्योंकि इसकी पत्तियाँ जो हैं अब नहीं मुरझा रही हैं। हालांकि फ्लावर्स अभी भी देखिए जो है, मैं, मैंने सोचा था एक बार फ्लावर्स कट, कट करके हटा दूंगा, लेकिन फिर मैंने हटाया नहीं। तो दोस्तों ये रही winter garden की update. साथ ही साथ मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया कि किस तरीके से अभी मैं अपने प्लांट्स की केयर कर रहा हूँ। कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी आपको ये वीडियो। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए update के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.